देखिए, आपके आस पड़ोस में भी ऐसे लोग ज़रूर रहते होंगे जिनको कि आपने मेहनत करते हुए देखा होगा और कहीं ना कहीं आपको भी ये बात फील होती होगी कि यार इस इंसान को तो वो चीज़ मिलनी ही चाहिए जिस चीज़ के लिए ये इतनी मेहनत कर रहा है। होते हैं ना कई लोग ऐसे डिजर्विंग लोग होते हैं जिनको कि हम लोग देखते हैं मेहनत करते हुए और उनको देखकर हमको लगता है कि यार इसको तो मिलना ही चाहिए और किसी को मिले या ना मिले। Sanju samson को जितना क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था उसके पीछे का कारण सिर्फ एक था कि जो टैलेंट इस बंदे में है ये बंदा उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है। लगातार बार-बार मौके पे मौके मिलने के बाद भी Sanju samson फेल होता जा रहा था। और ऑब्वियस सी बात है, जब आपको बड़े स्टेज के ऊपर मौका मिलता है, वही भारत जैसे देश में जहां पर कि करोड़ों लोग उसे एक पोजीशन के लिए नजरें टिकाए बैठे हैं, तो वाकई में आपको चांस मिलना एक बड़ी बात होता है। ऐसे में अगर आप बार-बार फेल होते हो तो कहीं ना कहीं आपकी काबिलियत के ऊपर लोगों को शक होता है। लेकिन वो कहते हैं ना कि एक, एक, एक सिक्का होता है बस जो आपको बदल के रख देगा, एक लम्हा होता है जो आपकी पूरी सिचुएशन को ही चेंज कर देगा। रोहित शर्मा का मुझे अभी भी याद है, अब पहले आईपीएल में कप्तानी मिली, फिर उसके बाद ओपनिंग स्लॉट मिला इंटरनेशनल में, तो बंदे का करियर पूरा बदल गया। और ऐसा लगता है कि वही पूरी कहानी एक बार फिर से देखने के लिए मिल रही है। Sanju samson को कप्तानी मिली राजस्थान रॉयल्स की और वहां पर उसकी परफॉर्मेंस सुधरी, और यहां पर अब ओपनिंग स्लॉट मिल रहा है तो हम देख ही रहे हैं कि क्या हो रहा है। Back to back century Sanju Samson ने दरअसल हिट करी है। बांग्लादेश के खिलाफ इससे पहले 111 रन बनाए थे और कल साउथ अफ्रीका के खिलाफ 107 रन बनाए। एंड ऑब्वियस सी बात है, जितने भी लोग Sanju samson को फॉलो कर रहे हैं लंबे टाइम से, उन सबको पता था कि Sanju samson इस तरह का खिलाड़ी है जो ये चीज़ हासिल कर सकता है। और यही कारण था कि मैच के बाद में मिड इनिंग्स में जब पूछा गया Sanju samson से आ, उनकी इस पारी के बारे में, तो बंदा इमोशनल भी हो गया। और उसके साथ साथ दुनिया तरीन के जो दिग्गज क्रिकेटर हैं वो भी Sanju samson की तारीफों में पुल बांधते दिखे। दरअसल सबसे पहले अगर हम बात करें इंडियन की, इंडियन क्रिकेटर्स की ही, तो युवराज सिंह ने भी इसको लेकर आ, सोशल मीडिया पर लिखा। युवराज सिंह ने लिखा कि Sanju you beauty, such a treat to watch that stroke play, very well played. दरअसल संजू ने जिस अंदाज में अपनी पूरी पारी खेली ना, वो लोगों को बिल्कुल भा गई। लोगों को लग रहा था कि यार ये बंदा इतना ईजिली इतना बेहतरीन स्ट्रोक प्ले कैसे दिखा सकता है। रवि शास्त्री ने भी इसको लेकर ट्वीट करते हुए लिखा कि Sanju samson स्पेशल। दरअसल Sanju samson को बहुत लंबे समय से ये सबके सब लोग बैक कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं संजू ही था जो कि इनकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पा रहा था। इसके अलावा भी कई लोगों ने और ट्वीट किया, जैसे कि वसीम जाफर ने लिखा कि Sanju Samson tonight what an innings. Mohammad Kaif ने लिखा कि Sanju Samson got an identity and a billion fans as a T twenty international opener. Irfan Pathan ने लिखा कि Sanju Samson has such a style that you want to watch him play every time he bats. Easy to go है, ईजी टू आई है, इसीलिए उसको देखने में इतना मजा आता है। मतलब उसके स्ट्रोक प्ले को देखकर आपको ये नहीं लगेगा कि यार इस बंदे को बहुत दम लगानी पड़ रही है। 17 बॉलों में कल 88 रन बनाए हैं Sanju samson ने, 10 छक्के मारे हैं, 7 चौके मारे हैं। 107 में से 88 रन पूरे के पूरे सिर्फ और सिर्फ बाउंड्री से ही थे। अब माधव शर्मा ने इसको लेकर ट्वीट करते हुए लिखा कि Sanju Samson always had the talent to score hundreds and do well for India.
All he needed was support and belief in him that head coach, uh, the head coach Gautam Gambhir gave him, and now the whole world is celebrating his success. Uh, Dinda Academy ने भी लिखा कि Team India has found a permanent opener at least till 2026. Justice served by Sanju Samson to his fans. Uh, बस यहाँ पर सवाल एक ये उठता है कि कल को जब शुभमन गिल और जायसवाल वापस आएंगे तब किस तरह का कॉम्बिनेशन आप क्रिएट करेंगे, क्योंकि चलिए बांग्लादेश के खिलाफ संजू ने century मारी वो समझ में आता है, लेकिन अब आप साउथ अफ्रीका में जाकर साउथ अफ्रीका के खिलाफ जब ऐसी पारी खेल देते हो तब वाकई आप सिलेक्टर्स के लिए एक बड़ा सरदर्द खड़ा कर देते हो। संजू ने कल अपनी इस पारी के दौरान कुछ कीर्तिमान भी बनाए। सैमसन की century किसी भी इंडियन द्वारा स्कोर किया गया साउथ अफ्रीका के खिलाफ सबसे तेज शतक है 47 बॉल्स में। इससे पहले ये रिकॉर्ड सूर्यकुमार यादव के नाम था, जिन्होंने जोहान्सबर्ग में पच्चीस, पा, 55 बॉल्स में century मारी थी। संजू ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पारी में किसी भी इंडियन द्वारा एक ही पारी में 10 छक्के का रिकॉर्ड भी जॉइंट रूप से अपने नाम किया। इससे पहले ये रिकॉर्ड रोहित शर्मा के नाम था, उन्होंने इंदौर में 2017 में श्रीलंका के खिलाफ एक ही मैच में 10 छक्के मारे थे। sanju samson का 107 रनों का स्कोर भारत और साउथ अफ्रीका के बीच मैच का सर्व, सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का। संजू ने इस तरह डेविड मिलर को पीछे छोड़ा है, जिन्होंने गुवाहाटी में साल 2022 में 106 रनों की पारी खेली थी भारत के खिलाफ। वहीं sanju samson ने सबसे खास रिकॉर्ड जो टी ट्वेंटी में अपने नाम किया है वो था उनका लगातार टी ट्वेंटी में लगातार दो शतक मारना, जो कि इससे पहले कोई भी भारतीय कर नहीं सका है। वहीं sanju samson इस मुकाबले में शतक जड़कर साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी में ऐसा करने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर भी बन चुके हैं। तो बंदे ने अच्छे खासे रिकॉर्ड अपने नाम किए। अच्छा, इसके अलावा sanju samson ने जो मिड इनिंग में बात कही उसमें बंदे ने sanju samson ने बिल्कुल कैंडिडली बात करी एंड जो उसके इमोशंस थे वो वाकई में साफ तौर पर दिखा रहे दिख रहे थे। आ, जब संजू से पूछा गया कि क्या तुम अपनी ज़िंदगी के सबसे बेहतरीन फॉर्म में हो, तो इसके ऊपर संजू ने साफ तौर पर कहा कि अगर मैं इस बारे में ज़्यादा सोचूंगा तो शायद मैं इमोशनल हो जाऊंगा। ऑब्वियसली बात है, ये सब चीज़ें मेरे लिए आसान नहीं रही थी। मैंने इस लम्हे के लिए करीब 10 साल इंतज़ार किया है। फिलहाल मैं बहुत बहुत खुश हूँ, हैप्पी हूँ, ग्रेटफुल हूँ और ब्लेस्ड हूँ, लेकिन मैं अपने पैर ज़मीन पे ही रखना चाहता हूँ और हर एक लम्हे को एंजॉय करना चाहता हूँ और इसको करके मैं बेहद खुश हूँ। संजू ने अपनी पारी के बारे में बात करते हुए कहा है कि मैं उस इनिंग के दौरान एक अलग ही जोन में खेल रहा था, अगर सच बताऊं तो, और जो भी कुछ हो रहा था ऑटोमेटिकली हो रहा था। ऐसा नहीं था कि मैं कुछ सोच समझ कर ऐसा कुछ कर रहा था, इट वॉज ऑटोमेटिकली हैपनिंग और मैं सिर्फ फ्लो के साथ में आगे बढ़ रहा था और कुछ भी नहीं। और संजू ने यह भी कहा कि ऑब्वियस सी बात है, विकेट भी एक बहुत बड़ा रोल इन सब चीज़ों में प्ले करता है एंड यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा बाउंस था जो कि हम इंडिया में ऐसा खेलने के लिए यूज टू नहीं है, लेकिन मुझे इस विकेट को समझने में ज़्यादा वक्त लगा नहीं और उसके बाद जो हवा चल रही थी उसने कहीं ना कहीं एक एंड से बॉलर्स की मदद करी तो बैट्समैन की मदद करी। इसके बाद जब उनसे इंटेंट के बारे में बात करी गई तो उन्होंने कहा कि ये एक बहुत अच्छी बहुत अच्छा सवाल है। आ, ये पूरी की पूरी बात सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव माइंडसेट को लेकर थी। आ, जहां बॉल आ रही थी मैं उस बॉल को उस तरीके से देखकर हिट कर रहा था, मेरा पूरा फोकस हर बॉल को उसी की मेरिट पर खेलने को लेकर था और कुछ भी नहीं।
Sanju Samson दरअसल इस समय ओपनर के तौर पर टीम इंडिया से जुड़े हुए हैं। यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल को रेस्ट दिया गया है, लेकिन अगर हम एक इंडिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम की बात करें तो जायसवाल और गिल दोनों ही सबसे बड़े कंटेंडर रहते हैं ओपनिंग स्लॉट के। लेकिन Sanju samson ने अभी हाल फिलहाल के दिनों में जिस तरह की परफॉर्मेंस निकाल कर दी है, उसके बाद संजू को इग्नोर कर पाना मुझे ऐसा लगता है कि आने वाली टीमों के लिए काफ़ी ज़्यादा कठिन हो जाएगा। और उसके बाद ऑब्वियस सी बात है, जब कोई प्लेयर आपका इतना शानदार खेल रहा है तो आप चाहेंगे कि वो बंदा बार बार खेले। आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।